This is advocate Arpita Shukla. Welcome you all to your own channel target for IQ. इस वीडियो में हम सेंट्रल गवर्नमेंट की जो schemes है उनको कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम। इस स्कीम में क्या होगा, जो पूरे भारत में जो भी किसान गरीबी रेखा के नीचे आता है, अब यहाँ पे गरीबी रेखा क्या है, जिनकी भी ज़मीन टू हेक्टेयर से कम की होगी तो उनको गरीबी रेखा में यहाँ पे रखा जाएगा और उनको इस स्कीम का ही फ़ायदा मिलेगा, और जिसकी भी टू हेक्टेयर से ज़्यादा होगी उनको ये फ़ायदा नहीं मिलेगा। और इस स्कीम में क्या होगा, जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट छः हज़ार रुपये हर साल जो फार्मर्स होंगे उनको पे करेगी। तो इसमें क्या होगा, जो बैंक के बैंक में डायरेक्ट ट्रांसफ़र किया जाएगा उनके बैंक अकाउंट में, और इसमें छः हज़ार रुपये मिलेंगे फार्मर्स को हर साल, और इसमें तीन इंस्टॉलमेंट होंगी। तीन इंस्टॉलमेंट में जो छः हज़ार रुपये है ये दिए जाएंगे, और ये जो स्मॉल फार्मर्स हैं उनके लिए है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रधानमंत्री किसान पेंशन स्कीम। ये स्कीम जो है ना स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं उनके लिए ये लॉन्च की गई है। और इसमें क्या होगा, जो भी अठारह से जो भी स्कीम का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो वो क्या, वो अठारह से जो भी चालीस साल तक की एज के पर्सन है उन्हें रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, और उनकी जैसी इनकम होगी उस हिसाब के बेसिस पर हर महीने उनके पैसे कटते जाएंगे और वो एक्यूमुलेट हो जाएंगे, इकट्ठा होते रहेंगे। और जैसे ही वो साठ साल के होंगे उसके बाद से हर महीने उनको तीन हज़ार की फ़िक्स पेंशन मिलती रहेगी, जैसे जब तक वो ज़िंदा रहेंगे। जैसे वो साठ साल के होंगे तब उन्हें हर महीने तीन हज़ार रुपये उनको ऐसा पेंशन दिया जाएगा। और इसमें क्या है, इसमें अठारह से चालीस साल का जो पर्सन होगा उसे स्कीम को लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा पहले, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना। ये जो योजना है ministry of health and family welfare के अंदर आती है, ठीक है। Ministry of health and family welfare के अंदर ये जो हमारी योजना है आएगी। प्लस इसमें क्या होगा, और ये जो स्कीम है ये एक फरवरी 2021 को लॉन्च की गई थी, ठीक है। कब? एक हज़ार दो, एक फरवरी 2021 को निर्मला सीतारमन जी के द्वारा, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जी के द्वारा ये जो स्कीम है अनाउंस की गई थी। इसमें क्या होगा, जो भी हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ हैं अर्बन एंड रूरल एरिया में, इन इश्यूज़ को दूर करने के लिए ये जो स्कीमें बनाई गई है। इसमें चीप और इफेक्टिव ट्रीटमेंट दिया जाएगा जो भी गरीब लोग हैं उनको, और इनका मेन एम है डेवलप करना प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी केयर हेल्थ सिस्टम को हर पूरे देश में। और इसमें जो मॉडर्न इकोसिस्टम है हमारा, जो भी हमारा मॉडर्न इकोसिस्टम है को डेवलप करना करना होगा, और जिससे कंट्री में रिसर्च टेस्ट, टेस्टिंग और ट्रीटमेंट को ठीक तरीके से हमारा हो सके। और क्या होगा इसमें, देखिए इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है, जितने भी है, मैं, जितने भी हेल्थ रिलेटेड इशू हैं अर्बन और रूरल एरिया के, उन इश्यूज़ को दूर करना होगा। और ये जो स्कीम है नेशनल हेल्थ मिशन के एडिशन में आती है, जो दो हज़ार तीन तेरह में लॉन्च की गई थी। और टोटल कॉस्ट इसकी sixty four thousand one hundred eighty crore rupees की लागत आई है।
और ये कितना ड्यूरेशन इसका? छः साल का ड्यूरेशन था। और ये 2025 से 2026 तक ये चलेगी। और ये जो स्कीम है, इस स्कीम के तहत सत्रह हज़ार सात सौ अट्ठासी जो रूरल लोग, ग्रामीण स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों की यहाँ पे हेल्प की जाएगी। और और हर डिस्ट्रिक्ट में इंटीग्रेटेड पब्लिक हेल्थ लैब को यहाँ पे सेटअप किया जाएगा। और तीन हज़ार तीन सौ बयासी जो ब्लॉक्स है पब्लिक हेल्थ यूनिट्स ग्यारह स्टेट में बनेंगी। और देखिए इसमें क्या है कि जहाँ भी आबादी पाँच लाख से ज़्यादा है, वहाँ क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक्स के ज़रिए यहाँ पे हेल्प प्रोवाइड की जाएगी, जो भी वहाँ पे जिनको ये हेल्थ प्रॉब्लम के इश्यूज़ हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट देखेंगे हम स्वच्छ सारथी फेलोशिप। ये जो स्वच्छ सारथी फेलोशिप है ये लॉन्च की गई है प्रोफेसर के विजय राघवन जी के द्वारा, जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। और ये यूनियन गवर्नमेंट के अंदर जो भी प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र का ऑफिस है उसके द्वारा ही स्कीम को लॉन्च किया गया है। और इसके अंदर जो भी स्टूडेंट्स कम्युनिटी है, वर्क वर्कर्स है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है, म्यूनिसिपल और सैनिटरी वर्कर्स है, ये सब इस स्कीम के अंदर इंक्लूड होंगे। और इन लोगों को ने जो भी वेस्ट मैनेजमेंट को का इन ये जो लोग होंगे, जो हमारे स्टूडेंट और जो कम्युनिटी मेंबर्स हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप के, इन्हों इन लोगों ने कहीं ना कहीं वेस्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड कोई ना कोई चीज़ों को टैकल किया होना चाहिए और ये जो डायरेक्शन पर काम किया होना चाहिए जो वे भी वेस्ट मैनेज से रिलेटेड है। इस स्कीम को waste to waste waste to wealth mission के अंदर लाया गया है। ठीक है, वेस्ट टू वेल्थ मिशन के अंदर, वेस्ट टू वेल्थ मिशन। और ये लॉन्च हुई है एक मार्च 2021 को। और इसमें जो भी देखिए जो सफाई कर्मचारी हैं उनको आगे, जिससे वो आगे चल के मोटिवेट हो सके। और ये जो एक प्रकार की ये योजना है जिसमें गवर्नमेंट इस बात पर फोकस करती है कि ऐसा वेस्ट जो हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान देती है उसको कैसे रीयूज़ करना चाहिए, कैसे रीयूज़ कर सकेंगे और उससे कैसे प्रॉफिट अर्न हो सकेगा जो भी हमारा वेस्ट मटेरियल वेस्ट प्रोडक्ट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। स्माइल स्कीम। स्माइल स्कीम क्या का मतलब है support for marginalised individual for livelihood and enterprise. Smile की फुल फॉर्म है support for marginalised individual for livelihood and enterprises. ठीक है, और ये लॉन्च हुई है बीस जुलाई 2021 को लॉन्च की गई है। बीस जुलाई 2021 को लॉन्च की गई है। और ये ministry of social justice and empowerment के अंदर आती है। किसके अंदर आती है? Ministry of social justice and environment के अंदर आएगी।
और डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी ने ये जो स्कीम है ये लॉन्च की गई है, जिसका टाइटल है स्माइल। और इसमें क्या होगी, ये जो न्यू अम्ब्रेला स्कीम है इसका मेन एम है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि जितने भी रोड साइड बैगर्स हैं या जो भी ट्रांसजेंडर्स हैं उनको रिहेबिलिटेशन प्रोवाइड करना और उनको पहचान पत्र प्रोवाइड करवाना। गवर्नमेंट के जो वॉलंटियर्स होंगे वो इसमें क्या करेंगे, उनका डॉक्यूमेंटेशन करवाएंगे और उनका स्किल डेवलपमेंट करवाने में हेल्प करेंगे, जिससे वो अपनी लिवलीहुड को अच्छे से जी सके और अपनी लाइफ को बहुत ही अच्छे से चला सके। और ये जो प्रोजेक्ट है टेन सिटीज़ से स्टार्ट हुआ था। कितनी सिटीज़ से? टेन सिटीज़ से स्टार्ट हुआ था। दिल्ली, बैंगलोर, पटना, अहमदाबाद, नागपुर, मुंबई, लखनऊ, इंदौर, हैदराबाद और चेन्नई। तो बारह कौन कौन से? दिल्ली, बैंगलोर, पटना, अहमदाबाद, नागपुर, मुंबई, लखनऊ, इंदौर, हैदराबाद और चेन्नई। और इसमें टोटल तीन सौ पैंसठ करोड़ की लागत आएगी स्कीम में। और ये पाँच फॉर द फाइव ईयर्स, दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस से और पच्चीस से दो हज़ार छब्बीस तक, मतलब ये हमारी दो हज़ार छब्बीस तक की जो भी स्कीम में टोटल इसका काम हो जाना चाहिए। और और जो भी हमारे इसमें मेन, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, रिहेबिलिटेशन प्रोवाइड करना, जो भी गरीब लोग हैं, बैगर्स हैं, भिखारी लोग हैं, ट्रांसजेंडर हैं, उनको, जिससे कि वो अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से चला सके, अपना अच्छे से जीवन यापन कर सके। नेक्स्ट देखेंगे ग्राम उजाला स्कीम। ये जो स्कीम है ये मार्च में लॉन्च की गई थी, मार्च 2021 में लॉन्च की गई है। और इसका में क्या होगा, ये जो मिनिस-, ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर आती है। किसके? मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर आती है ये। और जितने भी जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उनमें ये एलईडी बल्ब को प्रोवाइड करेंगे। और ये जो दस, दस रुपये प्रति बल्ब, बल्ब के दर से प्रोवाइड करेंगे। कितने? सबसे चीपेस्ट दस रुपये जो बल्ब दिए जाएंगे, दस रुपये प्रति बल्ब के दर से ये प्रोवाइड करेंगे। और जो मैक्सिमम होगा, मैक्सिमम इसमें फाइव एलईडी बल्ब्स दिए, दे सक, दिए जाएंगे, ठीक है। और इनकी तीन साल की वारंटी है। जो बल्ब होंगे सात वाट और बारह वाट के एलईडी बल्ब्स होंगे और ये तीन साल की इसमें वारंटी दी जाएगी। कितने साल की? तीन साल की इसमें वारंटी दी जाएगी। और ये गवर्नमेंट एजेंसी जो है इन बल्ब को डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, वो है सी ई एस एल और E E S L, C E S L और ई ई एस एल, ये जो दोनों गवर्नमेंट एजेंसीज हैं ये डिस्ट्रीब्यूट कर रही हैं बल्ब को। देखिए दिसंबर में तो काफ़ी सारे बल्ब यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो भी चुके हैं कई उसमें। और जिसकी यहाँ पे स्टार्ट हुई थी बिहार के, बिहार के आरा से स्टार्ट हुई थी। किसमें? बिहार के आरा से स्टार्ट हुई थी ये जो बल्ब डिस्ट्रीब्यूशन है।
फिर वाराणसी, उत्तर प्रदेश के वाराणसी और आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा और महाराष्ट्र के नागपुर और गुजरात के विलेज विलेजेस में, जो वेस्टर्न गुजरात है उसके विलेजेस में, ठीक है। तो हमने देखा ग्राम उजाला के बारे में, इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है। बल्ब दिए जाएंगे सात वॉट और बारह वॉट के, और तीन साल की वारंटी दी जाएगी और दस रुपये प्रति बल्ब दिया जाएगा। और इसमें क्या होगा, पांच एलईडी बल्ब ही दे सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट नेक्स्ट करते हैं, युवा स्कीम के बारे में पढ़ते हैं। ये जो स्कीम है, इस स्कीम में क्या है, ये ministry of education, department of higher education के अंदर आती है। युवा का मतलब है young upcoming and versatile authors, ठीक है। मतलब कि युवा का हमारा मतलब क्या है, young versatile upcoming versatile authors. और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा ये जो हमारी युवा स्कीम है ये लॉन्च की गई है। और ये देखिए इसमें क्या होगा, पिचहत्तर ऑथर्स हैं जो तीस साल से कम के होंगे उनको इंक्लूड किया जाएगा, इसमें उन्हें ट्रेन किया जाएगा, उन्हें उसमें ट्रेनिंग दी जाएगी। देखिए क्या है कि लिटरेचर के ऊपर आजकल कोई फो, फोकस नहीं कर रहा है, तो इसलिए कि लोग ना लिटरेचर के प्रति अपना रुझाव को बढ़ाएं, इसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा कि जो पिचहत्तर ऑथर्स हैं उनको यहाँ पे सिलेक्ट किया जाएगा, उनको इंक्लूड किया जाएगा। और इसमें क्या होगा, जो लिटरेचर राइटिंग की तरफ पे जो यंग जनरेशन है उनका जिससे रुझान लाया जा सके और जो भी यंग ऑथर्स हैं उनको प्रमोट करा करा जा सके। और इसमें क्या होगा, पचास हज़ार स्कॉलरशिप पे किया जाएगा पर मंथ छः महीने के लिए। कितने पर मंथ? छः में पचास हज़ार रुपये स्कॉलरशिप दी जाएगी उनको पर मंथ छः महीने के लिए। और इसका मेन एम है कि जो रीडिंग, जो ऑथरशिप है उनको, उनके प्रोफेशन को, उनकी एक तरीके से जॉब की तरीके से देखा जाए और उनको भी इम्पोर्टेंस दी जाए जो भी ऑथर्स हैं। और एक साइकोलॉजिकल पुश है जो भी यंगेस्ट माइंड हमारे जो भी यंगेस्ट ऑथर्स हैं और जो भी कोविड नाइन्टीन की वजह से जिन जो अभी क्या कर पाते हैं उनको मेंटली हेल्थ प्रॉब्लम से इश्यूज कर फेस करना पड़ा है, तो वो भी उस चीज़ को समझे और उसको क्या करे, आगे बढ़े। लिटरेचर के प्रति इस चीज़ का रुझान लोगों में बढ़े, इसकी वजह से ये जो स्कीम है लाई गई है, जिससे जो भी यंग ऑथर्स हैं उनका डेवलपमेंट हो सके और लोगों का रुझान वहाँ तक बढ़ सके और प्रमोशन प्रमोट कर सके यंग ऑथर्स को। और टोटल क्या पचास हज़ार स्कॉलरशिप इसमें दी जाएगी छः महीने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, और ये जो ऑथर्स है ये सिलेक्ट हुए जाए करेंगे through all India contest and my government के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, डिजिटल इंडिया की बात करेंगे। ये मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक और आईटी के अंदर आती है और ये लॉन्च हुई थी एक जुलाई 2015 को। देखिए यहाँ पे इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि इसने अभी टोटल पूरी स्कीम ने अपने छः साल कंप्लीट किए थे एक जुलाई 2021 को। इसका मेन ऑब्जेक्टिव है जितने भी इंडियन सिटीजन्स हैं उनको गवर्नमेंट की सर्विसेज तक इलेक्ट्रॉनिकली पहुंचाना, मतलब और जो कंट्री को डिजिटली एम्पावर करना in the field of technology. और इस स्कीम के थ्रू इंश्योर करेंगे कि जो भी गवर्नमेंट की जो सर्विसेज है वो सिटीजन्स के इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल हो रही हैं या नहीं हो रही हैं अवेलेबल, ठीक है। इसका मेन एम ये है कि जो इंडिया है, जो हमारी कंट्री है, वो डिजि-, डिजिटली हर काम को करे और जो टेक्नोलॉजी है उसकी देखें। गवर्नमेंट सर्विसेज अवेलेबल होंगी सिटीजन्स को electronically by online infrastructure improvement के द्वारा, ठीक है। और इससे क्या होगा, और ये इन्हेंस भी करेगी इंटरनेट कनेक्टिविटी को। नेक्स्ट देखते हैं सीड मिनी किट प्रोग्राम। इसमें क्या ये जो हमारी सीड मिनी किट प्रोग्राम है ये लॉन्च की गई है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा, ministry of agriculture and farmer welfare के द्वारा। ये 2 जून 2021 को लॉन्च हुई है। कब हुई है? सेकेंड जून 2021 को। और इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव है कि इस स्कीम के तहत जो भी गवर्नमेंट है वो पल्सेस और ऑयल सीड्स का प्रोडक्शन को बढ़ाना चाहती है। हमारी जो गवर्नमेंट है वो क्या करना चाहती है, स्कीम के थ्रू जो भी पल्सेस और जो ऑयल सीड्स है उसके प्रोडक्शन को बढ़ाना चाहती है through national food security mission के थ्रू, ठीक है। और ये जो किट है central agency national seeds corporation NAFED and Gujarat state seed seeds corporation के द्वारा ही प्रोवाइड की जाएंगी और ये पूरी तरीके से, तरीके से गवर्नमेंट फंडेड है, ठीक है। और थ्रू ये थ्रू किसके द्वारा, नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन के थ्रू ये काम करेगी। इसका इसमें क्या होगा, ये एक मेजर टूल है जो इंट्रोड्यूस कर रहा है नई वैरायटीज़ ऑफ सीड्स को फार्मर की फील्ड पे, ठीक है। मतलब जो भी फार्मर्स हैं उनको नई नई वैरायटीज़ के सीड्स दिए जाएंगे और जिससे कि जो पल्सेस और जो ऑयल सीड्स है उनका प्रोडक्शन अच्छे से हायर, उनका अच्छे से जो है प्रोडक्शन हो सके, ठीक है। और ये इंश्योर किया जाएगा कि वो बेटर हार्वेस्टिंग और, और उनकी बेटर जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम बेटर बनी, बन सके। नेक्स्ट देखेंगे वॉलेंट्री व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी, इसमें क्या होगी, ये जो स्कीम है ये लॉन्च की गई थी निर्मला सीतारमन जी के द्वारा 1 फरवरी 2021 में बजट सेशन में। इस पॉलिसी के तहत क्या होता है, जो रोड पर जो भी पुरानी व्हीकल्स चल रहे हैं उन्हें हटाया जा सके और जो भी न्यू व्हीकल्स के जो सेल्स है उसको बढ़ाया जा सके। और ये एक प्रोग्राम होगा जो बेसिकली जो पुराने व्हीकल्स को यूज़ कर, जो लोग यूज़ कर रहे हैं ना पुराने व्हीकल्स को, उन्हें इनकरेज किया जाएगा कि आप न्यू व्हीकल्स को यूज़ करें पुरानी की जगह, और पुरानी जो व्हीकल्स हैं उनको यूज़ करना बंद कर दें। और इस पूरी जो पूरी जो पॉलिसी है इसके अंदर प्राइवेट व्हीकल्स के लिए ये रिक्वायर कर दिया जाएगा कि जिन गाड़ियों को 20 साल हो गया है और जो भी कमर्श मतलब जो भी हमारी जो नॉर्मल हम जैसे हम लोग यूज़ कर रहे हैं उनको 20 साल हो गया है, और जो भी कमर्शियल व्हीकल्स हैं उन्हें अगर 15 साल हो गया है तो उन गाड़ियों को एक फिटनेस टेस्टिंग करवानी होगी, उससे गुजरना होगा और फिर डिसाइड होगा कि वो जो गाड़ियाँ रोड पर चलेंगी या नहीं चलेगी। अगर नहीं क्लियर कर पाएगी तो फिटनेस टेस्ट को, तो उसको ऑनर्स को इंकरेज किया जाएगा कि वो न्यू गाड़ियाँ खरीदे। फिटनेस टेस्ट होगा, ये ऑटोमेटेड फिटनेस टेस्ट होगा, ठीक है। ऑटोमेटेड फिटनेस टेस्ट सेंटर में ये जो टेस्ट होगा, और जो फिटनेस टेस्ट व्हीकल है वो कंडक्ट होगा अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, जो भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उसके अकॉर्डिंग पे ये जो टेस्ट होगा। सी है ये कवर करेगी 50 लाख लाइट मोटर व्हीकल्स को जो भी 20 साल से ज़्यादा यूज़ किए जा रहे हैं, ठीक है। जैसे मतलब अब एक प-, जैसे ए एक पर्सन है, वो उसने उसके पास एक कार है, उसने जब खरीदी थी तब से 20 साल, ठीक है, और अनदर 234 लाख जो है 15 साल की जिनकी भी कमर्शियल, जो हमारी कमर्शियल वो है, कमर्शियल व्हीकल की जो लाइफ है वो 15 साल होनी चाहिए, ठीक है। देखिए बहुत ही अच्छे इससे क्या होगा, पॉल्यूशन भी कम होगा और प्रोडक्शन भी बढ़ेगा। आई होप हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और आपको कोई भी क्वेरी है तो targetforiq के नंबर पे कॉल मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। Thank you so much.